नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets। आज हम बात करेंगे मूलांक दो की, यानी आपका जन्म किसी भी महीने की दो तारीख, ग्यारह तारीख, बीस तारीख या फिर उनतीस तारीख को हुआ है तो आपके किसी भी महीने के, याद रखिएगा, आपका भाग्यांक क्या है और कैसे आप अपनी किस्मत के दरवाजे को खोलें। साथ ही आपके बारे में भी हम बहुत कुछ बताने की कोशिश करेंगे, आपका व्यक्तित्व, स्वभाव, व्यवहार और किस्मत की चाबी। तो वीडियो के अंत तक बने रहें। देखिए, आप वैसे तो आपने सुना होगा मूलांक के बारे में, तो आज हम मूलांक चूंकि दो के बारे में बात कर रहे हैं ना, तो आप अगर हम बात करें, देखिए मूलांक दो का जो स्वामी है वो चंद्रमा है और चंद्रमा हर ढाई दिन में राशि परिवर्तन करता है। तो ऐसे में मूलांक दो से संबंधित जो लोग होते हैं, यानी जिनका भी जन्म किसी भी महीने के दो, ग्यारह, बीस, उनतीस तारीख को हुआ है, ये लोग बहुत ज़्यादा भावुक होते हैं, बहुत ज़्यादा दिल के अच्छे होते हैं और सरल होते हैं। और कभी-कभी ऐसा भी होता है इनके साथ कि एक ही कार्य बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं कर सकते, स्थिर नहीं रह सकते। इनका स्वभाव, इनकी सोच थोड़ी-थोड़ी इधर-उधर होती रहती है, लेकिन जन्मजात कलाकार होते हैं। समाज के लिए कुछ अच्छा कर गुजरने की तमन्ना होती है। वैसे तो शारीरिक रूप से अधिक बलवान नहीं होते, लेकिन मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा बलवान होते हैं। कभी-कभी आपको लगेगा इनका कॉन्फिडेंस गड़बड़ हो रहा है, आत्मविश्वास थोड़ा सा जैसे लगेगा डगमगा रहे हैं, लेकिन धीरे-धीरे फिर चीज़ें ठीक होने लगती है। वैसे तो दूसरों को सम्मोहित करने की जो एक चार्म होता है ना, वो इनमें होता है। ये बहुत आसानी से कोई भी इनकी तरफ आकर्षित हो जाते हैं। हर किसी के साथ घुल मिल जाना इनके बाएं हाथ का खेल है। और स्वभाव कभी-कभी आपको लगेगा थोड़े से शक्की है, सनकी हैं, बहुत तरह की चीज़ें, पर ऐसा होता नहीं। किसी दूसरे के मन में क्या चल रहा है ये इन, उनका चेहरा देखकर आसानी से पढ़ लेते हैं, इतने गुण इनमें होते हैं। वैसे ये पढ़े लिखे भी होते हैं, क्योंकि पढ़ाई लिखाई में ये बेहतर होते हैं और ये अमूमन शिक्षित होते हैं। कभी-कभी किसी बात का वहम पाल लेना या फिर परिवर्तनशील जो स्वभाव होता है ना, इसके कारण पढ़ाई में रुकावट भी आ जाती है। और जीवन में एक चीज़ का मलाल इन्हें होता है कि जितनी इन्होंने शिक्षा ग्रहण की है उस अनुसार इनको जीवन में उतना कुछ नहीं मिल पाता, यानी टैलेंट तो ज़्यादा होता है पर चीज़ें इन्हें कम प्राप्त होती है। पर फिर भी ये हार नहीं मानते और अपने मन मुताबिक चीज़ों को पा ही लेते हैं।
अगर इनके लव की बात करें तो उतना सफल होते नहीं दिखते ये लव लाइफ में, क्योंकि मूलांक दो वालों के लव लाइफ भरी ज़िंदगी में आपने देखा होगा कि ये जैसे इनका प्यार अधूरा रह जाता है, लेकिन पारिवारिक जीवन सुखद होता है। और जिनसे भी इनका विवाह होता है, शायद इनका जीवन साथी ही खुशनसीब होता है कि इनके तरह उन्हें जीवन साथी मिलता है। लेकिन आपके बारे में अगर हम सीधे साधे शब्दों में बताना चाहें तो अगर आपका जन्मदिन किसी भी महीने की दो, ग्यारह, बीस या उनतीस तारीख को हो तो आप ये समझिए कि आपका जो रूलिंग नंबर है वो दो है और ये अंक चंद्रमा की कोमलता से भरा हुआ है। दूसरी तरफ यहाँ पर आपके लिए जो जादुई अंक है, यानी आपके किस्मत को चमकाने वाला अंक होगा, वो होगा टू टू यानी ट्वेंटी टू। कैसे इस्तेमाल कीजिएगा कि आपकी किस्मत चमक जाए? सफ़ेद कागज़ पर पीले रंग से लिखिए डबल टू यानी ट्वेंटी टू, बाईस जिसे कहते हैं, आप लिखिए और अपने पास सुरक्षित रखिए। भावनात्मक रूप से, इमोशनली रूप से आप ठीक बने रहेंगे और करियर में सफलता भी आपको बराबर से मिलती रहेगी। क्योंकि चंद्रमा अंक का यहाँ पर चंद्रमा का अंक है दो ना, इसलिए शिव जी की उपासना आपको करनी चाहिए और आपके लिए कला, फिल्म, चिकित्सा, शिक्षा, खाने पीने के क्षेत्र में जाना उत्तम रहेगा। आप सफलता भी आसानी से इन क्षेत्रों में पा लेंगे। दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो अंक दो के लिए सोमवार का दिन सौभाग्यशाली माना जाता है। किस्मत की चाबी सोमवार के दिन छिपी हुई है, तो इस दिन ही आप तमाम शुभ कार्य कीजिए, आपको सफलता आसानी से मिलेगी। चूँकि अंक दो का प्रतिनिधित्व चंद्रमा करता है, इसलिए इस अंक के जो व्यक्ति होते हैं बहुत आकर्षक होते हैं, भावनात्मक और अन्य भावनाओं में बहने वाले होते हैं। वैसे आपके लिए अंक दो और सात यानी मूलांक जो होंगे ना, इनसे मैत्री करना, इनसे मित्रता करना, संबंध बनाना आपके लिए अच्छा होता है। आपके लिए वैसे शुभ रत्न मोती है और साथ ही यहाँ पर सोच समझकर वैसे मोती धारण करना चाहिए और जहाँ जब आप किसी से सलाह लेते हैं फिर धारण कीजिएगा, लेकिन हमने आपके बारे में खूबियाँ बताने की कोशिश की है। अब हम आपको विस्तार से बताने की कोशिश कर रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। अगर हमने जैसा बताया आपके बारे में, आपका जन्म किसी भी महीने के दो, ग्यारह, बीस, उनतीस तारीख को होता है तो आपका मूलांक दो होता है और यहाँ पर चंद्रमा आपके मालिक हैं। तो अगर आप अक्टूबर, नवंबर या दिसंबर के महीने में आपका जन्म हुआ है तो यकीन मानिए थोड़े से आपका स्वास्थ्य कमज़ोर होता है। कभी-कभी आप एकदम से उत्साहहीन हो जाते हैं।
लेकिन अगर आपका अप्रैल, जून, जुलाई में जन्म हुआ है तो आप सबसे ज़्यादा लकी हैं, क्योंकि इस समय उन्नति करने वाले और प्रभावशाली व्यक्तित्व के आप मालिक होते हैं। सोमवार के दिन आप कोई भी काम शुरुआत करते हैं तो यकीनन आपको सफलता मिलती है और आप अगर अंक एक, चार, सात, दस, तेरह, सोलह, उन्नीस, बाईस, पच्चीस तारीखों को कोई भी काम दे करते हैं तो यकीनन लाभ देने वाला होता है, सफलता आसानी से मिलती है। इसलिए इन तारीखों को अगर आप काम की शुरुआत करें तो बेहतर है। आपके लिए भूल कर भी पाँच, चौदह और तेईस तारीख को काम की शुरुआत करना कभी भी शुभ नहीं होगा, इसलिए काम की शुरुआत मत कीजिए, आप बचिए। अंक मूलांक जो है दो, उनके लिए सफ़ेद रंग, पिस्ता रंग अच्छा होता है, आप प्रयोग करें। और आपके लिए चांदी मोती शुभ होता है, आप प्रयोग करें। आप शिव जी की उपासना करें तो आपके लिए बेहतर होता है। दूसरी तरफ जो मूलांक दो वाले होते हैं ना, इनके लिए इनके जीवन में कुछ चीज़ें अचानक होती है। जैसे कि आपको लगेगा अचानक से आप लक्ष्य से बस थोड़ी सी ही दूर है, लेकिन दूसरे ही वक्त जब आप तेज़ी से लपकते हैं, लक्ष्य की प्राप्ति की ओर दौड़ते हैं, तो आपको लगेगा कि एकदम से दूर है। तो यानी आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है या फिर इसकी आवश्यकता होती है। वैसे कभी-कभी आपके जीवन में सच्चाई, हकीकत अगर आप स्वीकार कर लेते हैं तो आप बेहतर कर पाएंगे। जो सच है उसे स्वीकार करें और आप ज़मीनी हकीकत को समझें। आपकी जो महत्वाकांक्षाएं हैं उसको पूरा करने के लिए आप स्वस्थ भी रहें, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और अगर आपके ऊपर कोई जिम्मेदारी मिलती है तो उसका आपको फ़ायदा भी मिलता है। लेकिन थोड़ा सा सब्र रखिए, थोड़े से पेशेंस के साथ काम करें। वैसे कभी-कभी आपको लगता है जैसे बंधन तोड़ दें, आज़ाद हो जाएं, एकदम हवा में उड़ें, आपको किसी के अंदर रहना पसंद नहीं आता, तो कभी-कभी ये चीज़ें विस्फोटक जैसी समस्या पैदा करती है, तो उनसे भी आपको बचना चाहिए। ज़्यादा संवेदनशील जगहों पर मत रहें और आपकी जो भी जिम्मेदारी तय है उसे निभाइए। यकीन मानिए आप तरक्की बहुत आसानी से करेंगे। सबसे अच्छी बात क्या है कि आप जितना व्यस्त रहेंगे, जितना ज़्यादा बड़े लोगों के साथ हैं, जितना ज़्यादा सीखने की कोशिश करते हैं, आपकी प्रतिभा उतने ही ज़्यादा निखरेगी और लोग आपके काम से आपको पहचानने लगेंगे। फिर आप एक मजबूती के साथ आगे बढ़िए और फिर देखिए कितना आप सफल हो जाते हैं। वैसे जिनका मूलांक दो है, इनको आँखों का थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, थोड़े से सर दर्द का भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आपकी नींद, आपके मस्तिष्क बहुत ज़रूरी चीज़ है। हर हर।